दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं कियोस्क बैंकिंग में आए नए बदलाव के बारे में। आज जैसा कि आप लोग साइट लॉगिन कर रहे होगे तो आपको इस तरह का एरर देखने को मिल रहा होगा। इसके बारे में हमने कल भी एक वीडियो बनाई थी कि बैंक ने कल से सभी CSP के लिए Peri service ज़रूरी कर दिया है और उसको अपने सिस्टम में जल्द से जल्द अपडेट कर लें, लेकिन आपने अभी तक इसको अपडेट नहीं किया है, तो हम आपको इसका प्रोसेस फिर से बता देते हैं। सबसे पहले आपको इस सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। उसके बाद आपको इसमें क्रॉस ब्राउज़र का एक सेटअप दिखेगा, उसको राइट क्लिक करके रन इस एडमिनिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। आपको सिंपल कोई भी दबानी है। अब आपकी पुरानी Peri service अनइंस्टॉल हो रही है। उसके बाद आपको फिर कोई भी की दबानी है। आपकी नई Peri सर्विसेज ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगी। फिर आपको कोई भी की दबानी है। अब इसमें आपका नया मोर्फो ड्राइवर इंस्टॉल हो रहा है। उसके बाद इसमें आपकी क्रॉस ब्राउज़र की सेटिंग हो रही है। इसको कंप्लीट होने के बाद आपको अपने पुराने ब्राउज़र से इसका यूआरएल कॉपी करना है और क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसको यहाँ पेस्ट करना है। यहाँ पर पॉपअप अलाउ के लिए आपसे मांगेगा, आपको सिंपल पॉपअप अलाउ कर देना है। आप इसको दोबारा से बंद करके खोलेंगे, यूआरएल फिर से कॉपी पेस्ट करेंगे और इसके यूआरएल को आप यहाँ पर सेव कर लेंगे और अपना कियोस्क लॉगिन करेंगे। आपका कियोस्क पोर्टल लॉगिन हो गया है। अब आप वर्क कर सकते हैं।